Hello everyone, welcome to Unstoppable I A S Academy. उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग तैयारी भी काफी जबरदस्त चल रही होगी। आज का जो वीडियो होने वाला है वो ugc net के रिगार्डिंग होने वाला है, जिसमें हम बात करने वाले हैं कि ugc net का admit card कब आ रहा है और कब तक आने की संभावना है। इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आए हैं, बहुत सारे मुझे ऐसे ईमेल्स आए हैं। क्योंकि अगर आपको भी ईमेल करना होगा तो आप मेरे होम पेज पर जाइएगा, आपको ईमेल एड्रेस मिल जाएगा और कोई और जो क्यूरीज होगा वो भी आप कर सकते हैं वहाँ से। तो वहाँ पे बहुत सारे ऐसे मेल आए हैं जहाँ पे ये पूछा गया है कि सर admit card कब आ रहा है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे चैनल है जो ऐसा बता रहा है कि admit card अभी नहीं आने वाला है या एग्जाम पोस्टपोन होने वाला है। तो इन तमाम मुद्दे के ऊपर आज हम बात करने वाले हैं। ओके एवरीवन, तो आइए शुरू करते हैं कि आपका ugc net का admit card कब आने वाला है। एवरीवन, वीडियो को मैं शुरू करूँ उससे पहले मैं आप सभी को लेकर चलता हूँ लेके चलता हूँ ugc net के वेबसाइट पे, और वहां पे चलेंगे और वहां पे देखेंगे कि क्या न्यू अपडेट आया है। एंड then उसके बाद हम बात करेंगे कि ugc net का admit card कब आने वाला है, because हमने बहुत सारे सोर्सेस सोर्सेस का यूज किया है और वहां से हमने बात किया है, तो उन लोगों से भी जो इन्फॉर्मेशन मुझे पता चला है उन तमाम मुद्दे को भी बात करने वाले हैं कि आपका नेट का admit card कब आने वाला है और कब नहीं आने वाला, इन तमाम मुद्दे के ऊपर बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए ugc net की वेबसाइट पे आप आ चुके हैं और यहाँ पे देखने वाले हैं कि क्या अपडेट अभी निकल के आया है। तो एवरीवन ugc net की वेबसाइट पे है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी यहाँ पे लिखा हुआ है और जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन साइकिल के बारे में बात किया जा रहा है। न्यू इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन जो बुलेटिन है दिसंबर ट्वेंटी साइकिल का और मई दो हज़ार इक्कीस का, तो एक बार मैं इसे फिर से अपडेट करके देखता हूँ कि इसमें क्या दिया गया है। तो यहाँ पे एक छोटा सा पी डी एफ डाउनलोड हो रहा है, तो पी डी एफ डाउनलोड होने के बाद जो पेज खुलता है फिर हम उसे देखते हैं कि क्या है उसमें। तो फाइनली पी डी एफ डाउनलोड हो गया है और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे वही सारी पुरानी न्यूज़ है इसमें। तो मैं ज़्यादा इस पर टाइम वेस्ट नहीं करने वाला हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैं इन तमाम चीज़ों के ऊपर वीडियो बना चुका हूँ। तो आइए फिर चलते हैं वेबसाइट के ऊपर। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कोई भी ऐसा न्यू अपडेट नहीं है, क्योंकि पब्लिक नोटिस आपका दस आठ दो हज़ार इक्कीस का ही है। Then उसके बाद दस आठ दो हज़ार इक्कीस का ही पब्लिक नोटिस है और उसके बाद मई चक्र के बारे में आपको यहाँ पे दिया गया है। Then अब बात किया जा रहा है कि देखिए आपका जो फॉर्म करेक्शन करना था, यहाँ पे देखिए करेक्शन विंडो था वो भी अब आपका समाप्त हो चुका है। ठीक है, इसका डेडलाइन भी अब आपका समाप्त हो चुका है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इसका डेडलाइन अब समाप्त हो चुका है। अब बात यहाँ ये निकल के आता है कि एडमिट कार्ड जारी क्यों नहीं हो रहा है। तो admit card जारी क्यों नहीं हो रहा अभी उसके ऊपर भी बात करेंगे, लेकिन थोड़ी सी बात मैं आपको बता दूं कि admit card ugc net ने ऑलरेडी पहले ही बता चुका है कि admit card जो भी आपके आएंगे वो आपके एग्जामिनेशन के फिफ्टीन डेज पहले आएंगे। एवरीवन, आप सभी को एग्जाम डेट पता है, अगर आपको पता नहीं है तो आप मेरे चैनल पे जाइएगा और ugc net के जो तमाम वीडियोज़ हैं उसमें मैंने एग्जामिनेशन डेट के रिगार्डिंग वीडियो बना दिया है, तो वहाँ से आप देख लीजिएगा एग्जाम डेट कब आपका होने वाला है, कब आपका एग्जाम होने वाला है, कौन से डेट को एग्जाम था जो पोस्टपोन्ड हो गया उस दिन एग्जाम नहीं होगा, इन तमाम चीज़ों के बारे में बात कर चुका हूँ। तो एवरीवन, अगर सब कुछ को लेकर के चलें आप, तो आपका जो एग्जाम का जो शेड्यूल है और एग्जाम जो डेट है उसमें अभी बहुत टाइम है। बहुत टाइम इन the कहने के सेंस मेरा ये है कि अप्रॉक्सीमेटली अभी पच्चीस डेज प्लस टाइम अभी बचा हुआ है। आज है आपका फिफ्टीन और आपका उधर भी आप ले ले फिफ्टीन, तो लगभग लगभग थर्टी डेज़ के आसपास तो ऐसा ही हो जाने वाला है। तो आप समझिए कि अभी एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग अगर आप लोग परेशान हो रहे हैं तो मुझे लगता है कि बस ये एक बेवकूफ़ी है और कुछ नहीं, because आपको सिर्फ और सिर्फ अभी अपने स्टडी पे फोकस करना चाहिए, ना कि इन सब चीज़ों में ज़्यादा आपको ध्यान देना चाहिए। तो मैं एक इसी इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोग परेशान ना हो, क्योंकि आपने चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि कोई भी इन्फॉर्मेशन होता है आपको पता है कि Unstoppable_IAS_Academy पे सबसे पहले वो इन्फॉर्मेशन आता है। यस एवरीवन, जो लर्नर्स पहले से हमारे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं उनको बहुत पहले से पता है। अगर आप नए हैं तो आप जुड़िएगा, आपको खुद पता चल जाएगा। तो सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन Unstoppable_IAS_Academy पे आता है। और मैं आपको बता दूं कि अभी पंद्रह दिन बाद आप लोगों का एडमिट कार्ड आने की संभावना है, यानी कि इस मंथ में आप लोग भूल ही जाइए कि आपका एडमिट कार्ड आने वाला है। इस मंथ की मैं अगर बात करूं तो इस मंथ में लास्ट वीक आप पच्चीस सितंबर के बाद और तीस सितंबर के बीच में आप एक बार देख सकते हैं। उस समय मैं हो सकता है एक छोटा सा क्लिप बना करके आप सभी को भेज दूं, डाल दूं अपने चैनल पे। तो पच्चीस सितंबर से लेकर तीस सितंबर के बीच में अगर आना होगा तो आएगा, नहीं तो इस मंथ के बाद अक्टूबर से ही आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू होगा। यस एवरीवन, कभी कभी ugc admit card, देखिए आप सभी को पता है कि एनटीए, आप सभी को बहुत पहले से ही पता है कि एनटीए अभी जो भी एग्जाम कंडक्ट करवा रही है उन तमाम एग्जामिनेशन का एडमिट कार्ड तीन से चार दिन पहले वो अपलोड कर रही है, मैक्सिमम टेन डेज पहले अपलोड कर रही है। तो ज़्यादा पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है और ज़्यादा परेशान होने की भी आवश्यकता नहीं है। आपका एडमिट कार्ड अब आ जाएगा, क्योंकि एग्जाम डेट अभी नहीं बढ़ने वाला है, उस पर अब फाइनल मुहर लग चुका है। अब आपका एग्जाम अक्टूबर में हो रहा है, तो अब इस चीज़ को आप ध्यान में रख लीजिए कि आपका एग्जाम अब अक्टूबर में हो रहा है, ना कि वो आगे बढ़ने वाला है। तो उस चीज़ को भूल जाइए। देखिए, आपदा में जो अवसर मिला हुआ था वो अवसर अब समाप्त होने वाला है। अब आप इसका कितना लाभ उठाए हैं नहीं उठाए हैं ये आपके ऊपर है, क्योंकि मैं बस यही बता सकता हूँ कि आपका एडमिट कार्ड दस दिन से पंद्रह दिन पहले आना चाहिए, लेकिन एनटीए ugc net का एडमिट कार्ड चार दिन पाँच दिन पहले भी अपलोड कर सकती है, क्योंकि बहुत बड़ी जनसंख्या में इस बार एग्जाम होने वाला है। आप सभी को पता है कि ugc net twenty twenty और ugc net twenty twenty one का नोटिफिकेशन दोनों को मर्ज किया गया है। तो बहुत सारे बच्चे जो आपके दिसंबर वाले नोटिफिकेशन ट्वेंटी ट्वेंटी में फिल नहीं किए हुए थे वो सभी आपके ट्वेंटी ट्वेंटी वन में फिल किए हुए हैं जून वाले में। तो इसकी जनसंख्या भी बहुत ज़्यादा होने वाला है। हो सकता है कि इस बार एग्जामिनेशन डेट को इंक्रीज किया जाए, लेकिन जो एग्जामिनेशन डेट अभी दे दिया गया है उस एग्जाम उस दिन को तो एग्जाम होगा ही। अब ये देखना होगा अभी कोई अपडेट अगर निकल के आता है कि जो भी एग्जाम है वो सब्जेक्ट वाइज होगा या कैसे कंडक्ट करवाएगी, हो सकता है कि इसके ऊपर कोई अपडेट आए। अगर सब्जेक्ट वाइज अगर कोई एग्जामिनेशन यूजीसी लेती है, अगर इसके ऊपर कोई भी अपडेट आता है या मुझे कोई भी इन्फॉर्मेशन मिलती है तो मैं इसके रिगार्डिंग वीडियो बना करके आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा। आप वहां से देख लेना और अपने अकॉर्डिंग टाइम सेट कर लेना और अपडेट कर लेना। लेकिन फिलहाल में बस यही अपडेट है इन तमाम मुद्दों को लेकर के कि आपका एडमिट कार्ड पंद्रह दिन पहले आने की संभावना है, जो आपका पंद्रह दिन पहले आपका हो सकता है पच्चीस सितंबर से लेकर के तीस सितंबर के बीच में आए। इसके बीच में एक एक और अपडेट आ सकता है, वो अपडेट ये है कि हो सकता है कि सब्जेक्ट वाइज एग्जाम ले तो उसके रिगार्डिंग फिर से एग्जामिनेशन डेट इंक्रीज हो सकती है, लेकिन जो एग्जाम डेट पहले से दिया गया है वो एग्जाम डेट आपका चेंज नहीं होने वाला है अभी तक इन्फॉर्मेशन के रिगार्डिंग। इस वीडियो में बस इतना ही रखेंगे एवरीवन, क्योंकि ऑलरेडी मैंने सारे टॉपिक पे बात कर लिया है। लेकिन अगर कोई ऐसा भी इन्फॉर्मेशन छूट गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं जरूर ही उसके ऊपर वीडियो बना करके आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा। Okay everyone, साथ ही एक और रिमाइंडर है कि अगर अभी तक आपने वैक्सीन नहीं लिया है कोविड नाइन्टीन का, तो कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन जरूर ले लीजिएगा, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। Thank you so much everyone, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, अपने स्टडी पे जी जान से तैयारी कीजिए और कहीं पे कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much everyone, जय हिंद।